नमस्कार दोस्तों, मैं sunny kumar एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Radio Dwarka में। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं जब भी मिलता हूं आपसे एक नए अतिथि के साथ मिलता हूं, तो इसी सिलसिले को आगे ले जाते हुए आज हमारे साथ हैं banwari lal jhol जी। तो आइए हम और आप मिलकर जानते हैं बनवारी जी से इनकी acting सफर के बारे में, कब से हैं acting में और इनकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई। स्वागत है आपका Radio Dwarka में।
धन्यवाद सनी जी, जो कि आपने मुझे अपने स्टूडियो बुलाकर मेरा सम्मान बढ़ाया। और बचपन से मुझे शौक था acting का। तो पहले मैं नकलें किया करता था जब छोटा था कि कोई दुकानदार कैसे कर रहा है, कोई कैसे क्या कर रहा है। लेकिन धीरे धीरे फिर अपने पिताजी की भी acting किया करता था। हमारी दुकान थी तो पिताजी जब हिसाब किताब किया करते थे चश्मा लगा के, तो उनकी मैं नकल किया करता था घर में ही। और धीरे धीरे फिर मैं आगे बढ़ा, Stage शुरू किया मैंने। और Stage पे जब पहली बार मुझे मौका मिला तो रामलीला में मिला। और रामलीला में मैं मंत्री बना था और जो राजा थे उनसे मुझे ये कहना था, राजा ने मुझे कहना था, कहो मंत्री हमारी प्रजा का क्या हाल है। और मेरा उत्तर ये था, महाराज हमारी प्रजा ठीक ठाक है। लेकिन सच मानिए पहला दिन था, अभी पर्दा खुला नहीं था रामलीला का, और मेरे हाथ में तलवार थी और मेरा हाथ ऐसे कांप रहा था जैसे भूचाल सा आया हो। तो मैं डर गया। मैंने राजा से कहा कि मेरा हाथ कांप रहा है और मेरा दिल धड़ धड़ कर रहा है। तो उस राजा ने मुझे कहा, बनवारी नीचे उतर, जो हमारे डायरेक्टर हैं उनके पैर छू के आ। मैंने उनके पैर छुए। फिर उन्होंने कहा Stage छू के माथे से लगा के फिर Stage पे चढ़ो। Stage को माथा रगड़ा और चूमा, ऊपर आया। और यकीन मानिए उसमें मेरी इतनी ताकत आ गई। उसने पूछा, कहो महाराज हमारी प्रजा का क्या हाल है। मैं कहा हमारी प्रजा ठीक ठाक है। मैं कहा कि मैं भूल ना जाऊं। तो ये मेरी शुरुआत थी
तो आपने बताया कि बचपन में आप नकल किया करते थे, तो अपने दुकानदार को या अपने पिताजी का, तो क्या रहता था उनका रिस्पॉन्स आपके प्रति?
जी। बस लोग इधर उधर जो हंसते थे वो ये जरूर कहते थे, अबे पागल है यार, मुझे पागल कहते थे। लेकिन मैं उसका बुरा नहीं मानता था। मुझे ये था कि दो आदमी हंस दिए, पांच आदमी खड़े उसमें से दो हंस दिए, तीन हंस दिए, तो मुझे मेरे दिल को तसल्ली मिल जाती थी कि यार हंस रहे, हंस आया तो सही।
चलो हमने किसी को हंसाया तो सही है। तो फिर ये आपकी फैमिली से भी कोई acting में थे पहले?
मेरे मामा जी थे, वो थे सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन में लेखराज शर्मा के नाम से। लेकिन मुझे बाद में पता लगा कि वो भी इसी acting लाइन में है। बाद में जब मैं इस acting लाइन में उतरा, बाकी कोई खास नहीं था कोई।
तो ऐसे आपको बचपन में कैसे इंटरेस्ट आया acting में आने का?
सच पूछे तो एक बार मैं नाटक देखने गया और मिस्टर कीमती नंद है जो मेरे से सीनियर है, और बी के सूद जिनकी अभी कुछ दिन पहले देहांत हुआ है उनका। तो मैंने देखा कि उनका एक नाटक था चाचा रखा, यकीन मानिए मैं अभी इस लाइन में आया नहीं था, मैं उनका नाटक देख रहा था और सनी जी नाटक देखते देखते मैं इतना खो गया उसके अंदर, एक्टिंग इतनी मुझे भा गई, मैंने कहा यार मुझे ये सब कुछ करना है। मुझे उससे काफी इंस्पिरेशंस मिली और उसके बाद मैंने फिर धीरे धीरे सोचा कि मैं रिहर्सल करूंगा, नाटक में आऊंगा। माइम किया करता था, बिना बोले एक्टिंग किया करता था, मुझे मालूम नहीं था कि इसे माइम कहते हैं। तो किसी को माइम आर्टिस्ट की जरूरत पड़ी, हमारे डायरेक्टर थे आलोक राय, उनको जरूरत पड़ी। मेरी जिंदगी का पहली रिकॉर्डिंग है टीवी की, वो माइम की थी और वो एजुकेशनल प्रोग्राम्स किया करते थे।
तो फिर आप जिसे आपकी एक्टिंग को लेकर आपके फैमिली वालों का क्या रिस्पॉन्स था, जिसे आपने उनको बताया कि मैं एक्टिंग में जाना चाहता हूँ या theatre में जाना चाहता हूँ, क्या था उनका आपके प्रति रिस्पॉन्स?
सनी जी जब हमने शुरू किया है तो इस लाइन को कोई अच्छा नहीं समझता था, बुरी नजर से देखते थे। मतलब हम एक आदमी होके, एक लड़का होके, लड़कियों को तो दूर की बात है, हमारे फादर तक हमें गुस्से होते थे कि कंजर पैदा हो गया घर में, भांड पैदा हो गया। लेकिन हमें एक कप चाय मिलती थी जब हम रिहर्सल करने जाते थे मंडी हाउस में, तो हमें खुशी ये होती थी हम रिहर्सल कर रहे हैं और एक कप चाय पी और मंडी हाउस से पहाड़गंज वापिस आ गए। तो रिस्पॉन्स यही था। तब तो हमें रिस्पॉन्स बड़ा बुरा सा मिलता था, मतलब घर की तरफ से कि अरे पागल है वो कुछ करता नहीं है, ऐसे घूमता रहता है ये वो। लेकिन जिस दिन पहला सीरियल जब उन्होंने हमारा देखा, हमारी फोटो देखी टीवी पे, तो उस दिन से हमारी इज्जत बढ़ गई।
फिर उसके बाद आपने एक्टिंग कहाँ से सीखा है?
देखिए मैं गॉड गिफ्टेड हूं, मैं साफ बताऊं, मैंने कहीं से कोई कोर्स नहीं किया है एक्टिंग का, भगवान की देन है। माइम जो है मुझे जैसे विरासत में मिली ऊपर से ईश्वर ने, उसको पॉलिश जरूर मैंने किया है। जैसे कि मैंने बताया था कि हमारे डायरेक्टर थे आलोक राय, उन्होंने मुझे प्लेटफॉर्म दिया तो मैं वहां पे करता रहा। और माइम जो है एक्टिंग में बड़ा योगदान है माइम का, क्योंकि माइम के अंदर बॉडी लैंग्वेज, फेस एक्सप्रेशंस ये बहुत जरूरी होते हैं। और जो मैंने नाटक किया वो फिर जैसे सुरेंद्र माथुर जी थे, वो डायरेक्टर थे, हमारे सरधाना जी थे, जिन्होंने मुझे पहला नाटक था मेरा जो काफी पॉपुलर हुआ, कूड़ी जुआन ते गोंडी परेशान, पंजाबी नाटक था, और उसी से मेरी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ी, उसी से मैं actor बना।
तो आपने बताया था कि बचपन में आपने रामलीला किया पहला, तो रामलीला से theatre तक के सफर आपसे जानेंगे थोड़ा।
हाँ, वहां मेरी शुरुआत थी। जब मैंने रामलीला की तो मेरा डर थोड़ा सा दूर हो गया, जो एक डर होता है। उसके बाद मैं मंडी हाउस ऐसे घूमता था, मैंने एक दूसरे के थ्रू कि भाई मुझे भी शौक है, तो जैसे किसी ने बुलाया कि आप नाटक करते हो, मैं जी हाँ, तो तब हमें कुछ पैसे नहीं मिला करते थे, मिलते थे तो बस खर्चा मिल गया दस बीस रुपए ये। लेकिन नाटक जब हम करते थे Stage पे, दस दिन की रिहर्सल, बीस दिन की रिहर्सल, जैसे कि मेरा पहले नाटक था एक, मैंने परिवर्तन किया था, उसके राइटर थे किशन कमल जी, तो वो काफी मुझे उसकी रिटर्न मिला बड़ा Stage पे। असल में क्या है, एक actor को जब तालियां मिलती हैं तो हम पैसे भूल जाते हैं, क्योंकि actor जो तालियों का भूखा होता है।
बिल्कुल।
जैसी तालियों की गड़गड़ाहट हुई तो हमें लगता है कि हमने कुछ किया है, लोगों ने हमें पसंद किया। तो ऐसे ही परिवर्तन किया और उसके बाद एक और नाटक था, बड़ा अच्छा था, रंगमंच कौन बनेगा। फिर मैंने बड़े बड़े एक्टरों के साथ, जैसे कीमती नबी के सूद बड़े actor थे, मेरे से सीनियर थे, उनके साथ काम किया। और पर ऐसे धीरे धीरे बस बढ़ता चला गया, नाम पॉपुलैरिटी होती रही। एक नाम छप गया, अभी बनवारी Jhol भी एक actor है, उसको बुलाओ।
हम्म।
उसके बाद मैंने दूरदर्शन का पास किया, जब पहला ऑडिशन दिया तो मैं फेल हो गया, क्योंकि हमें कैमरा टेक्निक हमें मालूम नहीं थी कि कैमरे को कैसे फेस करते हैं। फिर हमें लोगों ने सिखाया तो सेकंड टाइम पास हो गए। तो उस वक्त फिर दूरदर्शन नाटक वाटक शुरू कर दिया।
आप जैसे Delhi से बिलोंग करते हैं आप, तो आपकी स्कूलिंग कहाँ से हुई?
हाँ जी, मैं Delhi से बिलोंग करता। मैं उसका नाम क्या, Delhi से स्टडी की मैंने। पहले इंग्लिश मीडियम में मैंने लाहौर मॉन्टेसरी स्कूल स्टार्ट किया। फिर उसके बाद पढ़ाई में हम जरा पैदल थे तो फिर गवर्नमेंट स्कूल में डल गए, फिर गवर्नमेंट से पास करते चले गए।
तो आपसे जानेंगे दूरदर्शन की पहली सीरियल आपकी, और आप कैमरा जैसे फेस किया आपने, तो आप बता रहे हैं आप सेकंड टाइम में आप पास हुए, तो क्या चल रहा था उस समय आपके दिमाग में ऐसा?
हाँ, असल में क्या है, जब मैं फेल हुआ तो मुझे बड़ा दुख हुआ इस बात का हुआ कि मैं नाटक में मुझे सारे कहते हैं अरे यार बहुत अच्छी acting करते हो ये वो, तो ये फेल क्यों कर दिया, मुझे ये हुआ। तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि जो कैमरा होता है उसको देखना होता है, लोग आपके फेस को देखते हैं। तो मैं जरा मुंडी नीचे करके ऐसे नीचे झुक के बात कर रहा था, किसी से बात कर रहा था, तो वो हमें मालूम नहीं था कैमरे को फेस कैसे करना होता है। तो वही लोगों ने सिखाया और सीखने से फिर काफी कुछ आप मालूम है कि आदमी सीख ही जाता है तो फिर कर पाता है।
ये भी है कि theatre में जो है ऑडियंस सामने होती है और वो रिस्पॉन्स उसी समय मिल जाता है हमें, और television पे क्या है कि टेलीकास्ट होने के बाद रिस्पॉन्स मिलता है,
देखिए, Stage बहुत जरूरी है किसी भी actor के लिए, बिल्कुल डर निकालने के लिए और बहुत सारी चीजें सीखने के लिए, क्योंकि वहां पे देखिए जो माइक होते हैं, एक आधा माइक होता है और ऑडियंस दूर तक बैठी होती है, तो वॉइस जो है कैसे हमें करनी है, आवाज जो है उसमें मॉड्यूलेशन लानी है वॉइस में, वो मालूम पड़ता है।
एक डर निकालने के लिए अंदर से। लॉर्ड,
गुस्से में कैसे बोलना है, प्यार से कैसे बोलना है, कॉमेडी कैसे करनी है। मेरा ये जो नाटक था कूड़ी जुआन ते गोंडी परेशान, इतना छप गया था कि वो मेरी शक्ल में अभी मुंह खोलता ही था तो ऑडियंस शुरू हो जाती थी। एक मैं टिपिकल आवाज मारता था, मिंदड़ो, ऐसे आवाज देता था, तो अभी मैं यही मुंह खोला और उधर से ऑडियंस की आवाज आती थी मिंदड़ो, तो मैं भी एकदम से उनके साथ खेलता था। जब आदमी actor पॉलिश हो जाता है ना, डर पैदा निकल जाता है, तो मैं उनके साथ खेलता था। हाँ, पहला तुझी बाजा मार लो मिंदड़ो, तो यही है, करत करत अभ्यास है।
आपने करीबन कितने साल तक theatre किया?
मैं अभी भी theatre करता हूँ। मैंने एक नाटक Shobha Khote जी, जो कि बहुत अच्छी एक्ट्रेस है बॉम्बे में, बॉम्बे जाके मैंने पहला नाटक उन्हीं के साथ किया, Mera Naam Joker. मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला और वो भी मुझे उन इन्होंने रोहतास गौड़। तो रोहतास गौड़ जो उनके साथ काम कर रहे थे, रोहतास जी ने मुझे कहा अरे बनवारी जी ऐसे ऐसे एक नाटक है, करोगे? मैं कहा क्यों नहीं यार, मैं तो बड़ा इच्छुक हूँ। तो रोहतास गौड़ जी ने मुझे उनसे मुलाकात करवाई और फिर उनके साथ हम लंदन में गए, उनके साथ हम हांगकांग गए शो करने, बॉम्बे में भी किया, आउट ऑफ बॉम्बे भी किया, जयपुर में किया, तो काफी शोज किए। उसके बाद फिर एक और नाटक मैंने किया, संता बंता के कॉमेडी तड़के। तो बस अभी भी मैं जुड़ा हूँ, अभी भी मैं करता हूँ theatre.
आपने काफी टाइम तक theatre किया, अभी भी theatre से बने हुए हैं, तो theatre में कोई डायलॉग आपकी कोई जो लोगों को ऐसा होता है ना कि वंस मोर वंस मोर इस तरह?
जैसे कि मैंने अभी आपसे कहा ना कि ये पंजाबी का मिंदड़ होए, क्योंकि उसके हमने इतने, मैंने सत्रह सौ शोज किए, तो उसके तो याद है कुछ। कुड़ी जो तो गौंडी परेशान के पंजाबी में है वो। तो मैं आता था, मैं कहता मिंदड़ मिंदड़ ओए मिंदड़ गल सुन, साडा ना नवा नवा ब्याह होएगा। फिर मिंदर बोलती है मेरा भी होएगा, हाँ साडा भी होएगा, फिर साडे ना मुंडा होएगा, असी मुंडे नूं खिलावांगे, किदां खिलावांगे, ओ उन्होंने ना कुतुब मीनार दिखावांगे, आ ओ ओ थल्ले डिग पेगा ते फिर मार जाएगा, मार गया फिर ते छापा होएगा, छापा किदां हुंदा है, इंज थोड़ी हुंदा है, ते चुप रह, मैं करना छापा। ओए मिंदड़ मिंदड़ साडा ना जदों ब्याह होएगा ना अग्गे अग्गे मैं होऊंगा, पीछे पीछे बैंड। अच्छा अच्छा बैंड पीछे नहीं अग्गे हुंदा है, ठीक है, जित्थे तू कहेंगे उत्थे बजवा लवांगे। तो इस टाइप की जो डायलॉग्स थे
बहुत बढ़िया था सर ये। आपने बताया कि दिल्ली से बिलोंग करते हैं, फिर दिल्ली से मुंबई तक के सफर के बारे में हम जानना चाहेंगे। मुंबई कब सेटल हुए आप और पहला सीरियल और पहली मूवी किस में आपने काम किया?
मुझे तो जब मैं यहाँ acting करता था, Stage शोज करता था, सीरियल भी मैंने बहुत किए हैं, काफी अच्छे अच्छे लोगों के साथ किए हैं, तो मुझे हमेशा ये कहते थे अरे बनवारी जी आपको तो बॉम्बे जाना चाहिए। मैं ये पचासी नवासी की बात बता रहा हूँ। मेरा एक बहुत फेमस एक आइटम हुआ था इंग्लिश फिल्म का ट्रेलर कि इंग्लिश मूवी में, उसमें मैंने ना इस तरह से कुछ किया था, बोल्ड कोल्ड मैंने एक आइटम दी थी जो नए साल के प्रोग्राम में आते हैं, तो ये एक इंग्लिश फिल्म का ट्रेलर मैंने पेश किया था, जिससे मुझे इक्यासी की बात है, तो पूरे दिल्ली में मैं पॉपुलर हो गया था, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में, क्योंकि जब ये टेलीकास्ट हुआ तो मुझे पहली फिल्म मुझे मिली बाजीगर। और असल में हम लेट, मैं इसलिए नहीं जाने की सोची क्योंकि उस वक्त जैसे बॉम्बे फिल्म सिटी है तो दिल्ली में भी फिल्म सिटी बननी शुरू हो गई थी, तो हमने सोचा जब बॉम्बे में जाके वही करना है, दिल्ली में क्यों ना करें। तो लेकिन यहाँ पर उतना स्टैब्लिश हुआ नहीं, उतना डेवलप नहीं हो पाई, फिल्म सिटी नहीं बन पाई। तो मुझे पहली फिल्म मिली बाजीगर, जब मैं दिल्ली में था, बानवे की बात है। तो पहली फिल्म मैंने यहाँ की, और जब बाजीगर की मैंने, तो मैं माइम शोज करता था, मैंने पूरा वर्ल्ड टूर किया माइम के अंदर, मैं पढ़ाता भी रहा हूँ, A F T Marwah studio में पढ़ाता रहा हूँ। तो माइम के अंदर ये था कि काफी पॉपुलरिटी मिली मुझे। लंदन में वहां के कोई जॉन कासम है जिन्होंने पेपर में मेरा नाम एक पैराग्राफ लिखा है theatre की बुक में और काफी अप्रिशिएट किया है। नोला रे वहां की माइमिस्ट है। जब पचानवे से लेकर दो हज़ार तक जब यहाँ पे दूरदर्शन में काम मिलना बंद हो गया, मतलब नाटक होते थे वो बंद हो गए, रेडियो प्रोग्राम्स भी बंद हो गए, तो हमें लगा यार अब कुछ रहा नहीं। तो एक फिल्म यहाँ पे बन रही थी, वो फिल्म की कुछ शूटिंग होनी थी बॉम्बे वापस, तो इसलिए हम खुश हो गए। तो दो हज़ार एक में मैं बॉम्बे चला गया शूटिंग के चक्कर में।
तो मुंबई जाने जाने के स्ट्रगल टाइम के बारे में क्या क्या दिक्कत आपको फेस करना पड़ा मुंबई जाने के बाद? दिल्ली में तो अपना एक पैर जमा चुके थे, मुंबई जाने के बाद सबके लिए नया होता है, तो उसके बारे में जानिए।
बिल्कुल सही कहा सनी जी आपने। जब मैं बॉम्बे जा रहा था तो ख्वाहिशें ऐसी थी जैसे मैं सुपरस्टार जा रहा हूं और मुझे जाते कहेंगे अरे बनवारी जी आप आ गए, आप हमारी कल फिल्म में काम कर रहे हैं, मेरे सीरियल में काम कर रहे हैं। लेकिन बिल्कुल जीरो हो गया वो। बड़ा दुख हुआ मुझे। दो महीने, तीन महीने, छह महीने किसी ने बात ही नहीं की। हम जाते थे, जो मुझे जानते भी थे, अरे बनवारी जी आप आ गए मुंबई? मैं कहा हाँ जी मैं इधर आ गया, शिफ्ट हो गया। अच्छा अच्छा मिलते रहो। किसी ने ये नहीं कहा, जबकि उनका सीरियल चल रहा था कि यार कल मेरे आके मैं सीरियल में तुम्हें। तो शुरू में मुझे साल स्ट्रगल में लग गया, छोटे छोटे काम मिले, एक दिन का दो दिन का बस। और बड़ा दुख भी हुआ इस बात का, यार बॉम्बे दिल्ली में तो मैं बादशाह था, यहाँ पर फकीर सा बन गया हूँ। डोर टू डोर जाना, sir I am such and such, ये मेरा बायोडेटा है, ये मेरा वो है, मैंने ये किया, हाँ ठीक है ठीक है फोटो दे दो। मैंने दिल्ली में दस फोटो नहीं दी होंगी, वहां हजार से ऊपर फोटो जा चुकी। लेकिन ये है सनी जी, जब मैंने काम शुरू किया, सबसे पहले राजा बुंदेले जी के साथ काम शुरू किया, जो कि मुझे जब लिया था तो वो ऐसे कर रहे थे, बहुत बड़ा एहसान किया मेरे पे, लेकिन उसी ने फिर हमें प्यार दिया, उनका अपना आशीर्वाद दिया, उनके भाई हैं राम बुंदेला जी जो मेरे फैन हो गए, तो फिर इज्जत मिलनी शुरू हो गई। फिर एक के बाद हमें सीरियल मिलने शुरू हो गए। मैंने वहां पे फिल्में की, पहली फिल्म मेरी जैसे मैंने कहा कि बाजीगर थी, वहां जाके मैंने क्रांति की, दीवानगी की, एक्सक्यूज मी, फिर हेरा फेरी, तथास्तु, वन टू थ्री, गॉड तुसी ग्रेट हो, oh my god, Ramleela, murder two, Raaz three वगैरह वगैरह।
जैसे आपने बताया कि आपने theatre किया, फिर उसके बाद television की ओर, फिर बड़े पर्दे की ओर, तो क्या फर्क लगा आपको इस तीनों में, कुछ ऐसा?
जी जी जी। फर्क यही है कि देखिए फिल्मों में जो है आप छप जाते हैं, आप काम नहीं कर रहे लेकिन आपकी फिल्में ऑल ओवर वर्ल्ड में चल रही हैं, तो आप जिंदा हैं। theatre में क्या है, theatre में सीखने को बहुत कुछ मिलता है, जो कि चाहे फिल्म कर लो सीरियल, उसमें तो ये है, आप ये आपके डायलॉग्स है, आपने बोल दिए, आपने सही बोले या गलत बोले, मतलब गलत तो नहीं, वो तो डायरेक्टर जब तक सही नहीं बोलोगे नहीं छापता नहीं है, लेकिन यही है कि उसमें वैरायटी नहीं है। लेकिन theatre में आप क्या करते हैं, आपको पॉलिश करते हैं, यार मैं अगर ऐसा करूं कैसा लगेगा। वहां पे इतना टाइम नहीं होता कि आपको दो दिन दिए जाए कि आप पहले रिहर्सल करो ये वो। तो फिल्म में और टीवी में ये है कि आप रीटेक दे सकते हो, लेकिन Stage पे जाके कोई रीटेक नहीं है। आपने बीस दिन की जो रिहर्सल की है, वहां जाके जो आपने कर दिया कर दिया, अच्छा किया तो तालियों की गड़गड़ाहट होती है, और नहीं हुआ तो फिर अंडे भी पड़ जाते हैं।
तो आपने जैसे बचपन में याद है कि आपने जब acting की शुरुआत किया तो क्या अमाउंट मिला होगा आपको?
<laughs> सर पचास रुपये मिलते थे। मैंने सेवेंटी नाइन में पहला प्ले किया था कुड़िया उन गौनी परेशान, और वो पचास रुपये लेकिन हमें पचास क्या पचास हजार के बराबर लगते थे। खुशी ये होती थी कि इन्होंने मुझे नाटक में काम दे दिया एक actor समझ के। दूसरा क्या है, तालियों की गड़गड़ाहट जो है ना, वो पैसों से ज्यादा वैल्यू रखती थी। लेकिन आजकल हम मनी माइंडेड ज्यादा हो गए हैं, ये देखते हैं कि पैसा मिला क्योंकि खर्चे इतने बढ़ गए हैं। सो लेकिन अभी भी ये है कि दोनों चीजें पैरेलल चलनी पड़ती हैं, पैसा भी देखना पड़ता है, तालीम की गड़गड़ाहट भी देखनी पड़ती है। लेकिन Stage से मैं अभी भी जुड़ा हूँ, कम मिलते हैं कोई बात नहीं, लेकिन ये है Stage पे अभी भी हम सीखते हैं। और कला एक ऐसी चीज है वो कभी मरती नहीं है, और हमेशा आदमी कला से कुछ ना कुछ सीखता ही है।
जिसे आपने जब शुरुआत किया तो उसमें इतनी टीवी चैनल नहीं हुआ करते थे जैसे अभी जितने हैं, मेरे ख्याल काफ़ी है।
जी जी
तो कभी ऐसे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ा आपको television की ओर आने के लिए?
ऐसे है सनी जी, जब दूरदर्शन था खाली तब हम स्टार थे, क्योंकि वहां पे भी actor उन्हें अच्छे चाहिए actor. और जैसे यहाँ छप जाते थे हम, तो वो हमारा डायरेक्टर कहता यार ये इसके बनवारी कहाँ हो तुम, तो हर मंगलवार और सैटरडे को नाटक आते थे, तो हमें महीने में दो या तीन तो मिल ही जाते थे चांस, और वो फिर रिपीट होते रहते थे। तो यहाँ हमें बहुत अच्छा चांस मिल जाता था, क्योंकि उस वक्त actor इतने ज्यादा नहीं थे। और वो क्यों नहीं थे, क्योंकि मैंने बताया कि शुरू में इस लाइन को कोई भी अच्छा नहीं समझता था, सबसे निकम्मी लाइन यही थी नाटक।
बिल्कुल।
मतलब हम तो ये भी हैं, जब मेरी शादी हुई तो मेरे साला साहब घूम रहे थे, मेरा एड्रेस ढूंढ रहे थे, तो मेरे पड़ोस में एक दुकानदार से पूछा कि सर यहाँ बनवारी झोल, अच्छा वो पागल, तो उनका उनके फादर हैं जिनका धूप, हाँ यही है आप जी, वो वैसे ही आए थे जब मिलने। तो ये मेरी वाइफ ने मुझे बताया कि मेरे जब भाई गया था तो ऐसा रिस्पॉन्स मिला था। लेकिन उन्होंने जो दुकान पड़ोसी जब मेरा पहला सीरियल देखा, अरे बनवारी आ भाई क्या हाल है तेरे यार, वो नाटक देखा बहुत अच्छा लगा यार। तो वही है फर्क कि दूरदर्शन पे काफी हमारे प्रोग्राम्स चलते रहते थे, लेकिन जब ये चैनल शुरू हुए, अभी क्या चैनल में भी कंपटीशन हो गया है, जी पे सोनी, वहां पे उन्हें अच्छे एक्टर्स चाहिए। और देखो स्ट्रगल मैंने बताया ना, जैसे बॉम्बे जाके मुझे स्ट्रगल करना पड़ा, साल दो साल लग गया अच्छे काम पाने। लेकिन उसके बाद जैसे मैंने किया ससुराल गेंदा फूल, उसमें अच्छा रोल मिला, लक्की सीरियल था उसमें मिला, फिर उसके बाद शनिदेव मिला, उसके बाद सजन झूठ मत बोलो कॉमेडी सीरियल था, लापतागंज मिला। और लापतागंज के जो डायरेक्टर हैं वही अपना वन टू थ्री के वो थे डायरेक्टर अश्विनी धीर। तो अश्विनी धीर जी ने भी मुझे अप्रिशिएट किया, यार यार बनवारी यार अच्छे actor हो यार तुम, मेरे साथ करते रहो। लेकिन कई बार हमें भी होता है कि लालच आ जाता है कि यार पैसा ज्यादा दें तो करें, नहीं तो नहीं। लेकिन ये है काम मिलता है, ऐसी बात नहीं।
आपने इस बीच में बताया आप क्लासेस भी लेते हैं, तो आप जब स्टार्ट किया था अपनी एक्टिंग सफर को, और आप जो क्लासेस बच्चों को लेते हैं, अब क्या दिखता है उनमें?
मुझे
ऐसा है कि बहुत चेंज हो चुके हैं।
ऐसे है कि जो मैं क्लासेस लेता हूँ, माइम जिसे कहते हैं मूक अभिनय, मैं पहली बार जब कलकत्ता गया तो मैं ये चीजें करता था, मुझे ये नहीं मालूम था इसे माइम कहते हैं। तो वहां के कुछ actor, आर्टिस्टों को देखा मैंने यही चीज करते हुए, उसके बाद मुझे पता लगा कि अच्छा इसे माइम कहते हैं। और माइम दिल्ली में बहुत मतलब ना के बराबर आर्टिस्ट हैं जो करते हैं। मैं एक, मैंने बताया ना, ये मुझे गॉड गिफ्टेड वाली बात है। दूसरा मुझे आलोक राय जो मेरे डायरेक्टर, उन्होंने मुझे प्लेटफॉर्म दिया और मुझे उनके पास लेके गए थे हमारे एक दोस्त है रमेश कालरा, तो उनको आर्टिस्ट जो है ना मिल नहीं रहा था और शूटिंग थी सैटरडे और चार दिन से वो कर नहीं पा रहा था। फ्राइडे को मेरे पास रमेश कालरा जी आए कि बनवारी ये ये करना है, मैं उनके साथ गया। एक एक ही रिहर्सल में उनका ओके, नेक्स्ट मेरी रिकॉर्डिंग हुई, एक रिहर्सल दूसरा टेक ओके। मैं भी बड़ा खुश हूँ, उसका मैंने एक पैसा नहीं लिया। मुझे ये खुशी थी मेरा टीवी पे पहला प्रोग्राम माइम का आ रहा है और वो एजुकेशनल प्रोग्राम था, उस पर फैमिली प्लानिंग पे। तो मैं जो पढ़ाता हूँ माइम, वो क्या है कि मुझे अच्छा लगता है क्योंकि माइम बिल्कुल हटके चीज है। बॉम्बे में भी जिन लोगों को पता लगता है कि मैं माइम आर्टिस्ट हूँ, बड़ा मुझे इज्जत देते हैं। और अभी एक बहुत जल्द मेरा माइम प्रोग्राम आने वाला है, टीवी पर आप देखेंगे। बस इसलिए मुझे शौक है। वहां भी पढ़ाता हूँ किशोर निमित्त के यहाँ पे वो नया चैनल शुरू होने वाला है टाटा स्काई, तो टाटा स्काई पे आप देखिएगा माइम का मेरा सोलो प्रोग्राम।
चाहेंगे हम चैनल, आप इतने समय से हैं इस लाइन में, एक्टिंग के सफर में, कभी अवार्ड मिला हो आपको किसी एक्टिंग के लिए किसी मंच पे, उसके बारे में जानना चाहेंगे।
मेरे पास सर इतने अवार्ड हैं, जब दिल्ली में मतलब दो तीन सौ अवार्ड में अवार्डेड हूँ। मुझे कलाश्री अवार्ड मिला, कलाश्री अवार्ड जो कि actor को भी मिलता है, वो मुझे तीन बार मिला। एक मोहम्मद रफी अवार्ड है जो पंजाब में मिलता है, अमृतसर में, मोहम्मद रफी जी के नाम से, वो मुझे दो बार मिला। और लायंस क्लब जो है उनके तरफ से मिला, रोटरी क्लब की तरफ से मिला, और बाकी जितनी संस्था है, जैसे दिल्ली में कभी कभी कंपटीशन होता है, राजस्थानी ये जो होता है ना होली के मौके पे प्रोग्राम्स होते हैं, तो उनमें कंपटीशन होता है एक्टरों का, तो उनसे मुझे दो या तीन बार मिला, मतलब ढाई सौ तीन सौ अवार्ड मिल चुके हैं मुझे।
काफी स्टार्टिंग आपने बहुत टाइम पहले किया था, बचपन से, आप कैसा लगता है आपको एक नाम एक पहचान बनाकर आप?
सर बहुत अच्छा लगता है। अभी तो क्या है, अभी मैं सिंगापुर गया हूँ और सिंगापुर में मतलब इतनी दूसरी कंट्री में तो जो भी मुझे कहता है अरे अरे आप वो ओ my God में थे वही है ना, मैं तो बड़ी खुशी होती है जब लोग पहचानते हैं। और बॉम्बे में भी काफी लोग पहचानते हैं, पहचान बन जाए एक actor की तो खुशी तो होती है। जो भी आप
और सबसे बड़ी बात है कि अगर actor को अगर उनके नाम से ज्यादा अगर उन्हें कैरेक्टर से पहचान मिल जाए तो उनके लिए और भी अच्छी बात है एक actor के लिए।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। बाकी अभी भी हम काफी पीछे हैं, अभी अभी बहुत कुछ करना है। बाकी <laughs> मैंने जैसे कहा कि कला की कला कभी खत्म नहीं होती और अभी भी हम सीख रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं।
खत्म, बिल्कुल
देखो जितना ईश्वर ने देना है उतना ही देना है, बस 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 बस।
बिल्कुल, कला का जितना पॉलिश करो उतना ही बढ़ती जाती है। तो मैं चाहूँ आगे की प्लानिंग क्या है आपकी? और
मैं सर अभी फिल्म करने जा रहा हूँ। मैं जय माथुर हैं, वो बॉम्बे के हैं, तो उनके साथ एक फिल्म करने जा रहा हूँ जो चार्ली भी कुछ कर रहे हैं, तो चार्ली चैपलिन का एक मैं कैरेक्टर कर रहा हूँ। और एक अभी मैंने फिल्म की है जात न जानो साधु की, उनका बल्कि अभी एक और फिल्म के लिए ऑफर आया था, लेकिन मैं मतलब बाहर था इसलिए मैं कर नहीं पाया। बाकी सीरियल है मेरे जो अभी शुरू करूंगा, कॉमेडी के भी हैं वो भी शुरू करूंगा। अभी मेरा जो एंड में चल रहा था वो था तेरे शहर में, और उसके बाद एक Doordarshan पे था तुम बिन जिया जाना, और ये डी डी किसान का था, वो दिल्ली की पार्टी है जो कर रही थी वाह चौधरी। तो ये ऑफ एयर हुए हैं अभी, बाकी बस लगे हुए हैं, जो काम मिलेगा जरूर करूंगा।
जो अभी इस लाइन में आना चाहते हैं, दिल में सपने रखते हैं कि मैं भी actor बन सकता हूँ, तो जो आपने एक्सपीरियंस किया, क्या बोलना चाहेंगे उनको कि वो किस चीज के ध्यान रखेंगे एक अच्छे actor बनने के लिए?
देखिए, जो भी बच्चे, अभी तो क्या है, हमारे जमाने में एक्टिंग स्कूल भी नहीं थे, अभी बहुत सारे एक्टिंग स्कूल खुल गए और बॉम्बे में बहुत सारे हैं। जो बच्चे वाकई आना चाहते हैं तो मैं वो किसी के कहने पे यार तू तो बड़ा अच्छा है, गो, गोरा चिट्टा है, बड़ा सुंदर लगता है, सुंदर लगने से actor नहीं बनता। टैलेंट जो है बहुत जरूरी है। एक तो उसको खुद को आईने में देखना चाहिए, और अगर वो वाकई उसके अंदर कला है तो मैं कहूंगा वो इधर उधर ना भटके, छोटे छोटे शहरों में ना भटके, सीधा बॉम्बे आए और वहां पे ऑडिशन दे। अगर उसके अंदर टैलेंट है, वहां पे बहुत सारे जो टैलेंट को खरीदने के लिए तैयार है, वहां पैसा भी बहुत अच्छा मिलता है। जिंदगी में कभी ऐसा पैसा नहीं मिलेगा जो उनको वहां मिलेगा। लेकिन किसी के कहने पे, और मैं तो अपने आप ही मियां मिट्ठू बन गया कि मैं तो हूं ही actor, दो शब्द बोल दी टेढ़े मेढ़े। देखिए, actor के लिए बॉडी जरूरी अच्छी, एक बॉडी अच्छी होनी जरूरी है, डिक्शन बहुत जरूरी है सबसे बड़ा। दूसरा बॉडी लैंग्वेज और फेस एक्सप्रेशंस और मॉडुलेशंस, ये सारी जो चीजें एक एक्टिंग में जो आती हैं वो पढ़े, कॉलेज ज्वाइन करे किसी अच्छे एक्टिंग स्कूल में, सीखने के बाद वो बॉम्बे जाए तो भी फायदा है।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, Radio Dwarka में आए और अपनी जो लाइफ की जो एक्टिंग लाइफ की सफर था आपने हमारे साथ शेयर किया।
मैं सनी जी Radio Dwarka का बहुत बहुत धन्यवादी हूँ कि आप लोगों ने मुझे अपने स्टूडियो में बुलाया और बहुत अच्छा लगा आपके स्टूडियो में आके मुझे। धन्यवाद।
तो मैं चाहूंगा जाते जाते जो आप कोई डायलॉग सुनाते हुए चलते हैं।
जैसे बाजीगर में मैं था तो जॉनी लीवर दरवाजा खोलते हैं और मैं अंदर था, सुनिए घर में कोई है? तो जॉनी लीवर अबे अंधे देख ले रहा कोई है, चश्मा लगा अंधा क्या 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 नाम है तुम्हारा? जी मेरा नाम राजकुमार है। हैं राजकुमार है तो क्या नाचू क्या? राजकुमार है। हाँ ये पकड़, हम किसी को चंदा वंदा नहीं देते। सर मैं चंदा ले, चल बाहर निकल। वो मुझे अंदर धक्का दे तो खुद बाहर आ जाता है। फिर मैं काजोल से पैसे मांगता हूँ, माफ कीजिएगा मैं भीमसेन ज्वेलरी की दुकान से आया हूँ, वो कुछ आ, बिल ले बिल लेके आया हूँ। तो वो काजोल मुझे कहती है, बिल शायद आप गलत आ गए। नहीं नहीं, एड्रेस तो उन्होंने यहीं का दिया था, उन्होंने मंगलसूत्र बनवाया था हमारी दुकान से, उसी के पैसे लेने आया हूं मैं। अच्छा अच्छा, तो ये जब पैसे लेने में आता हूं और वहीं से वो शाहरुख खान पकड़ा भी जाता है। तो ये मेरा सी
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
शुक्रिया, धन्यवाद।
तो लिसनर्स, फिर मिलते हैं कुछ नए अपडेट के साथ और कुछ नए चेहरे के साथ। तब तक बने रहिए Radio Dwarka के साथ, एक कदम कल की ओर।